नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। देखिए कुछ इस तरह से आते हैं ये पकवान। ये सावन के महीने में काफ़ी ज़्यादा होते हैं हलवाइयों की दुकान पर और हमारे घर पर भी। तो इस पकवान को हम हमेशा ऐसे ही खाते हैं या फिर चाय के साथ लेते हैं, पर मैंने सोचा आज बनाते हैं इसकी चाट और ये इतनी टेस्टी बनती है ना। और ये चाट जो है ना एकदम सब्जियों से भरपूर है, काफ़ी झटपट से बन जाती है, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद भी आएगी और बनाना भी आसान है। तो चलिए बनाते हैं। तो ये पकवान की चाट बनाने के लिए सबसे पहले बाउल ले लीजिए और देखिए इस तरह से ये जो लेयर्स वाले पकवान आते हैं सावन के महीने में काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं और अभी तो सभी के घर पे होंगे ही होंगे। चाय के साथ तो लेते ही रहते हैं, सोचा आज इसकी चाट बनाते हैं। देखिए इस तरह से एक पकवान ले लीजिए और ये एक ही इतना बड़ा होता है ना, एकदम अच्छे से पेट भर जाए ऐसा होता है। तो बस देख सकते हैं मैंने इस तरह से ले लिया और इसे हम तोड़ लेंगे हाथों की मदद से। इस तरह से अच्छे से तोड़ लीजिए। और ये पकवान ना मैंने घर पर भी बनाए थे, इसकी अगर रेसिपीज़ चाहिए तो मैं आपको इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये बहुत ही अच्छे लेयर्स वाले पकवान होते हैं जो चाय के साथ ये ऐसे ही खाने में बहुत बढ़िया लगता है। देखिए पकवान को इस तरह से मैंने तोड़ लिया है अच्छे से, ज़्यादा छोटे-छोटे टुकड़े नहीं करने, थोड़े से बड़े भी रखिएगा। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप भरकर बॉइल्ड स्वीट कॉर्न यानी कि कॉर्न्स। एक कप इसके अंदर मैंने डाल दिए उबले हुए आलू को छोटा-छोटा काट कर, दो टमाटर, एक बारीक कटा हुआ प्याज और ना यहाँ पर मैंने कुकम्बर ले लिया था यानी कि ककड़ी, इसे मैंने इस तरह से बारीक काट लिया छील कर। दो मैंने ली थी, दो बारीक कटी हरी मिर्ची, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर डाल दीजिए चाट मसाला और एक चम्मच भरकर चटनी, हरी चटनी और एक चम्मच टोमेटो केचप और ये इमली का पल्प, और इन सभी को अच्छे से मिला लीजिए। फिर भी जो मैंने नमक और लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला डाला ना, आप अपने स्वाद के अनुसार वो डाल सकते हैं। अच्छे से सभी चीज़ों को ना आपको इस तरह से मिक्स कर लेना और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं आपको इसकी जितनी तारीफ़ करूँ ना उतना कम है। ये पकवान की चाट आप घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको मज़ा ही आ जाएगा। अगर बच्चे सब्ज़ी खाना नहीं पसंद करते तो आप इस तरह से उन्हें बना कर दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी भी है और साथ ही साथ टेस्टी भी है। तो ट्राई कीजिए, कोई भी स्पेशल ओकेशन पर या पार्टी पर बना सकते हैं। काफ़ी चटपटी और अच्छा आइडिया है, तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.